लेटेस्ट क्रिकेट न्यूज और अपडेट्स के लिए my cricket production को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को जरूर दबाइए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं यश, आपने ट्यून इन किया है my cricket production YouTube channel. दोस्तों 2011 के वनडे वर्ल्ड कप में टीम इंडिया को जीत की राह दिखाने वाले कोच Gery Kirsten IPL 2018 में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम के साथ जुड़ सकते हैं। दरअसल दोस्तों RCB की टीम के लिए यह बहुत बड़ी खबर है क्योंकि रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम मैनेजमेंट लगातार बने हुए हैं टॉक के साथ, कॉन्टैक्ट के साथ, Gery Kirsten के साथ, और दोस्तों अगले एक हफ्ते के अंदर ये डील फाइनलाइज्ड हो सकती है। दरअसल दोस्तों भारत के बहुत बड़े न्यूज़ पोर्टल के हवाले से ये खबर आई है कि Gery Kirsten बन सकते हैं कोच रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम के। इससे पहले दोस्तों मैं आपको ये भी बता दूं कि 2014 और 2015 की इंडियन प्रीमियर लीग में Gery Kirsten दिल्ली डेयरडेविल्स की टीम के साथ जुड़े थे। हालांकि वो कुछ खास नहीं कर सके थे और उसके बाद उनका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया था। हालांकि 2 साल बाद उनकी फिर से वापसी हो सकती है IPL 2018 की इंडियन प्रीमियर लीग में। दोस्तों इससे पहले ये खबर भी आई थी कि Ashish Nehra as a mentor और बॉलिंग कोच के रूप में जुड़ सकते हैं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम के साथ। ये खबर दोस्तों नेहरा के क्लोज फ्रेंड की तरफ से आई थी। हालांकि अभी तक इसकी पुष्टि नहीं हुई है, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने अभी तक कोई ऑफिशियल बयान जारी नहीं किया। हालांकि इंटरनल सोर्सेज से खबर अभी भी आ रही है कि आशीष नेहरा भी जुड़े रहेंगे। साथ ही बात करें उनके पुराने कोच डेनियल विटोरी की, तो दोस्तों डेनियल विटोरी भी टीम के साथ जुड़े रहेंगे। मतलब इस दफा रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम डेनियल विटोरी, आशीष नेहरा और Gery Kirsten की तिकड़ी बनाने की कोशिश में लगे हुए हैं। अगर ये तिकड़ी बन जाती है तो दोस्तों 27-28 तारीख को होने वाली IPL 2018 की नीलामी में ये तीनों लोग रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की तरफ से खरीदी करते हुए ऑक्शन में दिख सकते हैं। दोस्तों आपको क्या लगता है कौन होने चाहिए रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के अगले कोच? क्या ये सही चॉइस है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की? नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में अपनी राय दे। इस वीडियो को करें लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को, घंटे को जरूर दबाइए। और दोस्तों हमें Instagram पर भी फॉलो कीजिए क्योंकि वहां पर भी हम चैनल से जुड़ी हुई, IPL से जुड़ी हुई अपडेट्स प्रोवाइड करते हैं।